हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के? मैं मनीष आप सभी के लिए लेके आ गया हूं आर्मी के जीके और जीएस के टॉप थर्टी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। उससे पहले मेरे सभी फौजी भाइयों को जय हिंद जय भारत। तो रोज शाम नौ बजे हमारी ये लाइव क्लास होती है, तो रोज शाम नौ बजे हमारे साथ जुड़ जाइएगा। आज हम डिस्कस करेंगे जीके और जीएस के top thirty most important mixing प्रश्न, जो कि आपके आर्मी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और साथ में आपको जो है याद रखते हैं, कल है आठ मई, तो कल है भारत बंद, जरूर आपको सपोर्ट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, वीडियो को लाइक नहीं करना, जल्दी से सभी दोस्तों वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, पुरी में विश्व प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? ऑप्शन आपके हैं कृष्ण वर्मन, अनंत वर्मन, देवा वर्मन या इनमें से कोई नहीं। जगन्नाथ का या पुरी में स्थित जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? अनंत वर्मन द्वारा करवाया गया था। Option number B Anant Varman इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, बाबर की मृत्यु कहां पर हुई थी? Where did Babur dead? Option है आगरा, काबुल, लाहौर या फिर दिल्ली। जल्दी से बताइए बाबर की मृत्यु कहां पर हुई थी? कहां पर? आगर में, आगरा में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए आगरा इसका राइट आंसर रहेगा। अब याद रखिएगा, बाबर की मृत्यु तो आगरा में हुई थी, पर इसका मकबरा जो है कहां पर है, इसका टर्म जो है कहां पर स्थित है? इसका मकबरा है आपका काबुल में। कहां पर? काबुल अफगानिस्तान में इसका मकबरा स्थित है। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, Founder of the Servant of India Society was, Servant of India Society के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, दादा भाई नारोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर लाला लाजपत राय। जल्दी से बताइए सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने करी थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने करी थी। Option number C Gopal Krishna Gokhale इसका राइट आंसर रहेगा। आपके लिए क्वेश्चन है, आपको बताना है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने कौन से वर्ष करी थी? क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, भारत में योजना अवकाश की अवधि क्या थी? The period of plan holiday in India was, option है पैंसठ, बासठ से पैंसठ, छियासठ से उनहत्तर, उनहत्तर से बहत्तर या फिर बहत्तर से पचहत्तर। जल्दी से बताइए भारत में प्लान हॉलिडे या योजना अवकाश की अवधि क्या थी? 66 से लेकर 69, यानी ऑप्शन नंबर बी 1966 से लेकर 1969 तक जो था या क्या था, प्लान हॉलिडे था। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, the spice garden of India is, Bharat का मसाला उद्योग मगा या फिर मसालों का बगीचा कहा जाता है। ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, केरला या फिर असम। भारत का स्पाइस गार्डन या फिर मसाला उद्योग किसे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी केरला इसका राइट आंसर आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, इबोला is a, Ebola एक है वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ या फिर फंगी। तो जल्दी से बताइए इबोला जो है एक क्या है, एक प्रकार का क्या है? तो यह जो है एक प्रकार का क्या है, वायरस है। ऑप्शन नंबर ए इबोला जो है एक प्रकार का क्या है, वायरस है। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, कॉफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? Coffee is obtaining from which part of planet. Coffee पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? फूल, बीज, पत्ता या फिर फल से। फ्लावर, सीड, लीफ या फिर फ्रूट। सही आंसर क्या रहेगा? तो पौधे से नहीं, कहां से? बीज से प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर बी पौधे के, माफ कीजिए, कॉफी जो है पौधे के बीज से प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी थी? ऑप्शन आपके हैं इब्राहिम लोदी, फिरोज शाह तुगलक, जलालुद्दीन खिलजी या फिर Mohammad bin Tughlaq. Which of the following sultan write his autobiography? Autobiography के सुल्तान ने लिखी थी? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक की जो है इन्होंने अपनी क्या लिखी थी? अपनी आत्मकथा लिखी थी, जिसे किस नाम से जाना जाता है? इसे जो है फुतुहल, फुतुहल ए फिरोज शाही। क्या? फुतुहल ए फिरोज शाही के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? फुतुहल ए फिरोज शाही के नाम से जाना जाता है फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा को। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, the organ affected by diphtheria is, diphtheria से प्रभावित अंग है जिगर, लीवर, लंग्स, फेफड़े, हार्ट, हृदय, थ्रोट यानी गला। जल्दी से बताइए डिप्थीरिया से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? गला प्रभावित होता है। ऑप्शन नंबर डी गला इसका राइट आंसर आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, हड़प्पा के किस स्थल पर घोड़े के निशान पाए जाते हैं, फिर घोड़े के निशान प्राप्त होते हैं? ऑप्शन है कालीबंगा, लोथल, सुरकोटदा या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए हड़प्पा के किस स्थल से घोड़े के अवशेष प्राप्त होते हैं? कहां से प्राप्त होते हैं?
सुरकोटदा। कहां से? सुरकोटदा से प्राप्त होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सुरकोटदा इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं करना, जल्दी से सभी दोस्त जो है वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ब्रिटिश काल के दौरान भारत में पहली जनगणना किसके कार्यकाल के दौरान हुई थी? ऑप्शन आपके हैं डफरिन, लिटिन, मोयो या फिर मोयो या फिर रिपन। जल्दी से बताइए, ब्रिटिश काल के दौरान पहली जनगणना जो है किसके द्वारा या फिर किसके काल में हुई थी? लॉर्ड मेयो के काल में हुई थी, लॉर्ड मेयो। ठीक है, थोड़ा सा मोयो है तो वो लॉर्ड मेयो आप कर ले। Option number C Lord Mayo इसका राइट आंसर रहेगा। और याद रखिए, भारत की पहली जनगणना उन्नीस सौ बहत्तर, माफ कीजिए अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ बहत्तर में पहली जनगणना हुई थी। अठारह सौ इक्यासी में दशकीय गणना जनगणना शुरू हुई थी। तो आपको बताना है अठारह सौ इक्यासी की जो जनगणना हुई थी किसके काल में या फिर किसने करवाई थी। क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने है, होप ब्राइट संस्कृति ग्रामर संस्कृत व्याकरण किसके द्वारा लिखा गया था? ऑप्शन आपके हैं कालिदास, चरक, पाणिनि या फिर आर्यभट्ट। जल्दी से बताइए, संस्कृत व्याकरण किसके द्वारा लिखा गया था? पाणिनि द्वारा लिखा गया था। ऑप्शन नंबर सी पाणिनि इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, नाना साहिब के नाम से कौन लोकप्रिय था? Who was popularly known as Nana Sahib? Nana Sahib के नाम से किसे जाना जाता था? ऑप्शन आपके हैं बाजीराव, बालाजी बाजीराव, बालाजी विश्वनाथी या फिर विश्वनाथ, विश्वनाथ या फिर माधवराव प्रथम। तो नाना साहिब के नाम से किसे जाना जाता था? बालाजी बाजी राव को जाना जाता था। Option number B Balaji Bajirao इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, ball pen function on which one of the following principle. Ball pen निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्शन है सरफेस टेंशन, सतह तनाव, श्यानता, गुरुत्वाकर्षण फल, गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर वाइल लॉ या फिर वाइल के नियम पर। तो बॉल पेन जो आपका होता है ये किस फंक्शन या फिर किस प्रिंसिपल पर कार्य करता है? सरफेस टेंशन पर कार्य करता है। Option number A surface tension इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, the case of tuberculosis is, क्षय रोग का कारण क्या है?
अब शेयर होगा आपको हिंदी में पता होगा, ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी। टीबी आपका किसके कारण होता है? फंगी के कारण, वायरस के कारण, बैक्टीरिया के कारण या फिर प्रोटोजोआ के कारण। तो टीबी जो होता है किसके कारण होता है? यह आपका बैक्टीरिया के कारण होता है। Option number B, option number C bacteria इसका राइट आंसर आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर 16 इंपॉर्टेंट है। India first talkie film produce in 1931 was, Bharat की पहली बोलती फिल्म जो कि 1931 में आई थी कौन सी थी? नील कमल, शकुंतला, आलम आरा या इनमें से कोई नहीं। The first talkie film, पहली बोलती फिल्म भारत की कौन थी? आलम आरा थी। कब आई थी? 1931 में आई थी। और इसके निर्दे-, निर्देशक कौन थे या फिर इसके डायरेक्टर कौन थे? अब डायरेक्टर याद रखना है, पूछेगा जरूर एग्जाम में। इसके डायरेक्टर थे अर्देशिर ईरानी। कौन? अर्देशिर ईरानी जो थे इनके क्या थे? इस फिल्म के डायरेक्टर थे आलम आरा के। क्वेश्चन नंबर 17 है, निम्नलिखित में से कौन अगस्त ऑफर से जुड़ा था? Who of the following was associated with the August offer? Option है लिथ लिथिंगो, वेवल, इरविन या इनमें से कोई नहीं। अगस्त ऑफर या अगस्त प्रस्ताव से कौन से व्यक्ति जुड़े हुए थे? तो लॉर्ड लिनलिथगो। कौन? लॉर्ड लिनलिथगो जो है आपके जुड़े। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, जास्कर श्रेणी स्थित है। Zanskar range is situated in, option है उत्तरांचल, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख या फिर इनमें से कोई नहीं। जास्कर श्रेणी जो है कहां से जुड़ी हुई है आपकी, कहां पर स्थित है? ये आपकी लद्दाख में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी लद्दाख इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने, Manchester of South India is, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? ऑप्शन है मदुरई, चेन्नई, कोयम्बटूर या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है किसे? कोयम्बटूर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी कोयम्बटूर इसका राइट आंसर आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, there oldest coal field in India is, Bharat में सबसे पुराना कोयल क्षेत्र कौन सा है? ऑप्शन है झरिया, रानीगंज, बोकारो या इनमें से कोई नहीं। सबसे पुराना कोयला क्षेत्र कौन है? Raniganj. Option number B Raniganj इसका राइट आंसर आ रहेगा। वीडियो को लाइक नहीं करा जल्दी से सभी दोस्त जो है वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है, The disease thrombosis is associated with, रोग थ्रोम्बोसिस किसके संबंधित है या किसके कारण, किससे संबंधित है, यानी भारत का, माफ कीजिए, माफ कीजिएगा, थ्रोम्बोसिस जो है मानव शरीर के किस भाग से संबंधित है? हार्ट, आइज, ब्लड या फिर लंग। तो थ्रोम्बोसिस जो है ये शरीर के किस भाग को इफेक्ट करता है? ये जो है शरीर के ब्लड को इफेक्ट करता है। इसे रक्त का धक्का भी कह सकते हैं, रक्त का धक्का ना बनना इसे कह सकते हैं। क्या, क्या रोग होता है? ये थ्रोम्बोसिस रोग आपका होता है। तो और ऑप्शन नंबर सी ब्लड इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? Indian National Congress was founded by A O Hume, W C Banerjee, S N Banerjee या इनमें से कोई नहीं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर उन्नीस अठारह सौ पचासी, अठारह दिसंबर, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई। ए ओ ह्यूम द्वारा जो है और दादा भाई नौरोजी द्वारा जो इसकी स्थापना करी गई थी। और डब्ल्यू सी बनर्जी जो थे इसके पहले अध्यक्ष बनाए गए थे। कौन? पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी बनाए गए थे नेशनल कांग्रेस के। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने है, Curie is the unit of, curie dash की इकाई है एनर्जी, हीट, यहां हीट होगा, ठीक है, हीट, रेडियो एक्टिविटी या फिर टेम्परेचर। क्यूरी जो है किसकी इकाई होती है? रेडियो एक्टिविटी की इकाई, रेडियो एक्टिविटी की इकाई होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, life cycle of WBC is approximately, WBC श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल लगभग होता है एक दिन, 2 से 20 दिन, 120 दिन या इनमें से कोई नहीं। तो डब्ल्यूबीसी का जीवन काल जो होता है 3 से 4 दिन का होता है या फिर 2 से 4 दिन का होता है। कभी-कभी ऑप्शन में आपको 2 से 20 भी दिन का या 13 से 20 दिन भी देखने को मिल सकता है। तो मैक्सिमम आपको जो है ऑप्शन में 3 से 4 ही दिन देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन कौन सा? ऑप्शन नंबर बी 2 से 20 दिन इसका राइट आंसर रहेगा। और रेड ब्लड सेल का जो जीवन काल होता है 120 दिन होता है। ऑप्शन नंबर सी याद रख लीजिएगा और राइट आंसर रहेगा option number B. Question number 25 आपके सामने, टाइफाइड बुखार किसके कारण होता है? Typhoid fever is caused by virus, bacteria, fungus या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए टाइफाइड जो है किसके कारण होता है? किसके कारण? बैक्टीरिया के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी बैक्टीरिया इसका राइट आंसर आ रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 26 है, Karachi is situated on the bank of which river? Karachi किस नदी के तट पर या किस किनारे पर स्थित है? ऑप्शन है चिनाब, सिंधु, टिग्रिस या इनमें से कोई नहीं। कराची किस देश में है? आपका पाकिस्तान। तो पाकिस्तान का शहर कराची जो है किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सिंधु नदी इसका राइट आंसर आ रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, कितने राज्यों की सीमा म्यांमार के साथ लगती है? How many Indian state border with international border with Myanmar? 4, 3, 5 या फिर 6। तो याद रखिए म्यांमार के साथ 4 राज्य लगते हैं। अब 4 राज्य कौन कौन से लगते हैं ये भी याद रख लीजिएगा। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, फिर आपका क्या आता है मणिपुर, और लास्ट आपका आता है मिजोरम। ठीक है, मिजोरम। ये 4 राज्य जो है किसके साथ लगते हैं? आपके म्यांमार के साथ लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जब सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया उस समय मगध का शासक कौन थे? मगध, मगध के शासक कौन थे? मौर्य, नंदा, गुप्त या फिर हर्यक। सिकंदर या फिर अलेक्जेंडर ने जब भारत पर आक्रमण किया था उस समय मगध के शासक कौन थे? नंद शासक थे। और नंद का कौन शासक यानी नंद वंश का कौन सा शासक था? धनानंद। कौन था? धनानंद। धनानंद जो था इसका शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के समय जब गठित हुई उस समय 1885 में भारत का वायसराय कौन था? कर्जन, कैनिंग, लॉरेंस या फिर डफरिन। कौन था? तो भारत का वायसराय था आपका लॉर्ड डफरिन। कौन? डफरिन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट और रहेगा। क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने है, अमरकंटक पठार से किस नदी का उद्गम होता है? अमरकंटक से किस नदी का उद्गम होता है? गंडक नदी, चंबल नदी, नर्मदा नदी या फिर गागरी नदी। किस नदी का? नर्मदा नदी का उद्गम होता है। कहां से? अमरकंटक पठार, माफ करिए अमरकंटक पहाड़ियों से। और साथ में कौन सी नदी? नर्मदा और सोन नदी। याद रख लीजिए दो नदियां हैं, नर्मदा और सोन नदी का उद्गम जो है अमरकंटक पहाड़ से होता है। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, tropic of Cancer pass together कर्क रेखा गुजरती है जम्मू, हिमाचल प्रदेश, बिहार या फिर झारखंड। कौन से राज्य से होकर कर्क रेखा आपकी गुजरती है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताइए। वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक, वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करके बताइएगा। बाकी मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।